आप समझे, ये एक इंसान की बात नहीं है, ये एक राहुल गांदी की बात नहीं है, ये पूरे देश की बात है, जब हम कहते हैं लोक तंत्र को बचाना है, तो हम किस बात की बचाने की कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं हम, लोक तंत्र क्या होता है, खुल के जवाब मांगो, सवा और इतनी चीजों को फैलाया जाता है जो सच नहीं है जूटों को फैलाया जाता है आप सोचिए राहुल गांधी दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहां से पढ़के आये हैं हारवर्ड और केमरिज की उनकी डिग्री है केमरिज से उनोंने एकनोमिक्स में मास्टर्स डिग्री एमफिल डिग्री उनको मिली आप उसको पपू बनाते हैं पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों डिग्री आपने देखी नहीं सचाई आपने देखा नहीं उनको पप्व बना दिया फिर पता चला कि यह पप्व तो यातरा में निकलाया और पता चला कि यह तो पप्व है marketplace इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं यह इमांदार भी है यह सब बातों को समझता भी है यह जंता के बीड जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है तो जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांदी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कम्प्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चेहरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांदी के संसद में अडानी पिके भाशन देने के एक हफ़़़च बाद एक हफ़़़़दे बाद वो आदمी वापिस जाता है कहता है केस खुल दीजी अब हम त्यार हैं एक महीने के अंदर अंदर जज कह देते हैं कि राउल गांदी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फटते हो गई जजमेंट भी फटते हो गई यह सजा भी फटते हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए यह चुनाओ नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धेरिया है आप में अरे कायर हैं कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचा ही यह है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है और इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है हिंदू धर्म की पुरानी परंपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है